रविवार के दिन ये काम कर लें, आपके पास में अगले रविवार तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। दोस्तों, आज जो हम रविवार की बातें कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास जो क्वेश्चंस आते हैं कि हम नित्य प्रतिदिन सूर्य भगवान को जल नहीं चढ़ा सकते हैं, तो सिर्फ आज जो हम उपाय बता रहे हैं सिर्फ हम रविवार के लिए बता रहे हैं। अगर रविवार के पास आपके पास समय है तो आप सिर्फ रविवार को कीजिए, इतना लाभ मिलेगा कि आप इसे सोच भी नहीं सकते। आप रविवार के सुबह उठें, 8 बजे के अंदर आप जल में लाल चंदन, फूल, चाहे उजला फूल हो, लाल फूल हो, लाल मिर्च के कुछ दाने अगर हों तो वो भी डाल सकते हैं, लाल चंदन भी डाल सकते हैं। ये डालने के बाद सूर्य भगवान को जल दें। अब ये चीज भी आपको सुनने के लिए मिलता होगा कि सूर्य भगवान को जो हम जल देते हैं वो जल का छींटा जो पैर पे पड़ता है इससे अशुभ होता है, ऐसा कुछ नहीं होता है। जल जो हम डालते हैं वो मस्तक से लेकर नाभि तक ही जो है वो हमारा काम करता है, उसके नीचे क्या हो रहा है हमें उस पर ध्यान नहीं देना। हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप पैर पर ही डाल लीजिए, आगे डालिए, उसका छींटा पड़ता है तो उससे बचने का, अगर दूसरा अगर कह रहा है तो आप बचने का कोशिश करिए, अगर थोड़ा छींटा पड़ता भी है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। सर हर वक्त सर से ऊपर करके जल डालने का कोशिश कीजिए। आगे है उसका जो मंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः है। ये किसी भी धातु के बर्तन से आप कर सकते हैं, तांबा इसके लिए उत्तम माना गया है। कभी भी आप शीशा के बर्तन से, प्लास्टिक के बर्तन से इससे आप सूर्य भगवान को जल नहीं दें, इससे थोड़ा प्रभाव कम हो जाता है। आगे हम थोड़ी बात करते हैं कि आपके पास भी अगर समय है, अगर आपको संस्कृत आता है, ऐसे इसका हिंदी का भी बुक मिल जाएगा, ओम आदित्य हृदय स्रोतम, आदित्य हृदय स्रोतम का भी पाठ कर सकते हैं। इसमें 10 से 12 मिनट का टाइम लगेगा, ये आप कर सकते हैं। ये भी आपके लिए बहुत अच्छा होगा, खास करके उन जातकों के लिए जिसके कुंडली में सूर्य नीच का हो, सूर्य की डिग्री कम हो, ये 100% काम करता है। ये लाइफ में आदमी को आगे ले जाने का काम करता है। अगर आप सिर्फ रविवार को अगर ये काम कर लिए तो आपका कॉन्फिडेंस पावर इतना बढ़ने लगेगा कि जब आदमी के पास में कॉन्फिडेंस पावर होता है तो जो नौकरी, क्योंकि देखिए जो नौकरी करने के लिए जाते हैं ना, आपके पास में कितना भी स्किल है, आपके पास में कितना भी नॉलेज है, जब तक आपके पास में कॉन्फिडेंस नहीं होगा तब तक आप नौकरी में सफल नहीं हो सकते। सेकेंड थिंग है कि जब तक आपके पास विल पावर नहीं होगा तब तक आप लाइफ में सफल नहीं हो सकते। ये दोनों चीज जो है सूर्य लेकर देता है, तो हमें इस दोनों चीज पे काम करना बहुत जरूरी होता है। तो सिर्फ हम आपको ये नहीं बोल रहे हैं कि 6 दिन आप काम कीजिए, हम सिर्फ रविवार के लिए हमने आपको बताया है कि सिर्फ रविवार को ये काम कर लीजिए, 100% काम करेगा, आप इसमें सफल हो सकेंगे। दोस्तों हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ। अगर आपके पास में कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट में लिख लीजिए। धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप numerology सीखना चाहते हैं, अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते हैं, यदि आप Vastu सीखना चाहते हैं।